हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो मैं चैनल फ्रेंड्स आपने चिकन बिर्यानी तो बहुत पार खाई होंगे पर आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ फेमस अरेबियन डिस चिकन मंदी की रेसिपी इस रेसिपी को पूरी तरह से जानने के लिए वीडियो को लाज तक जरूर देखे और अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते चलिए वीडियो को शुरू करते हैं फ्रेंड्स अरेबियन मंदी वाजाने से पहले हम एक स्पाइस मिक्स रेडी कर लेते हैं उसके लिए हमें चाहिए छे लाइची, दो स्टार अनिस, एक तेज पत्ता, एक चमच काली मिर्च, एक चाइफल, या नट में, छे लोंग, चार दालचेनी, एक चमच सौफ, दो चमच जीरा, तीन चमच धनिया अब हम इसको मिक्सर में डालके पीस लेंगे तो अब ये मंदी का स्पाइस मिक्स रेडी हो गया है, हम इसमें से आधा निकाल लेंगे, बाकी राइस में डालने के लिए और एक लेमन का जूस चाहिए, थोड़ा सा जिंजर गालिक पेस्ट और ऐसे बड़े टुक्रों में कटा हुआ चिकन, जिसमें ये ऐसे डीप कट होने चाहिए, ताकि मसाला अंदर तक चिकन मैरिनेट करने के लिए पहले इस मसाले को एक बोल में डालेंगे, उसमें ये ले नमक, आप चिकन के हिसाब से नमक डाल दीजिए, एक चममच रेट चिली पाउडर, और एक चममच कोकिंग ओयल, अब इस मसाले को हम मिक्स करके चिकन में मारिनेट करेंगे, अब ये चिकन मैरिनेट हो गया है, अब हम इसको आदे गंडे के लिए रख देंगे, और उसके बाद रेसिपी स्टाट करेंगे, जब तक चिकन मैरिनेट हो रहा है, हम तब तक राइस को भीगा के आदे गंडे के लिए रख देंगे, आप कोई भी राइस ले सकते हैं, में छे कप डालना पड़ेगा पानी है कि मैंने चिकन सेट कर लिया है अब हम इसको उस वैसल के ऊपर रखते हैं आपके पास ऐसा ट्रेनर हो तो सेट कर दीजिए अब हम इसको कवर करेंगे अब हम इसको कवर करके हाई फ्लेम पर 15 मिंट तक पकाएंगे 15 मिंट हो गया है और पानी उबल चुका है अब हम चिकन को स्लो गैस पर ऐसे ही आदे घंटे के लिए पकाएंगे कवर करके अब हम इन चिकन के पिसेश को पलट देंगे और उसे फिर से आदे घंटे पर ढखके पकाएंगे अब हम इस चिकन को पकते हुए एक घंटा हो चुका है अब मैं इस चिकन को चेक कर लेती हूं यह पका है कि नहीं चिकन पक्या है यह जो चिकन में से निकला हुआ पानी है इसको हम यकने बोलते हैं इसे में हम राइस पकाएंगे यह वो चिकन स्टॉक है जो हमने चिकन को पकाते वक्त पानी में बनाया था एक पैन लेरी हूं उसमें थोड़ा चिकन के पीसे इसको सालो फ्राइब कर दूंगी दोनों तरफ से अच्छे से शेख लें अच्छे से चिकन फ्राइब हो गया है देखिए कितना अच्छा दिख रहा है अब हम एक वैसल में थोड़ा सा ओयल डालेंगे और इसे गरम होने के बाद एक मेडियूम साइज का प्यास डाल देंगे प्यास अच्छी तरह से भून चुका है अब इसमें कोई भी खड़े मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने वह मंदी स्पाइस मिक्स रेडि किया था उसमें सब कुछ है अब वह तो चमच हम इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा भून देंगे मसाला भूनने के पाद हम इसमें वह यकनी डाल देंगे यकनी चार कप है अगर आपके पास कम पढ़ जाए तो आप इसमें थोड़ा सा पानी मिला दें अब इस यकनी को हाई फ्लेम पे थोड़ी देर उबाल देंगे और उसमें एक चमच नमक डाल देंगे अब यकनी में उबाला आच चुका है अब हम इसमें राइस टाल देंगे अब हम इसको मिला देंगे और तब तक पकाएंगे जब तक इसमें से पानी ड्राय ना हो जाए अब इस राइस में से पानी ड्राय हो चुका है अब क्यास की फ्लेम को लोग करके चिकन के पीसेस को इसमें रख देंगे मंदी में स्मोकी फ्लेवर लानी के लिए मैं यूज कर रही हूं कोकनेट का चिलका जिसको मैंने जला दिया है अब इसमें एक चमच घी डाल देंगे अब इसमें से धुआ आ रहा है अब इसको कवर करके पांच मिनिट के लिए और पका लेंगे चिकन मंदी अब रेडी हो गया है अब मैं इसको निकाल देते हूं अब मैं इसको थोड़ा सा गाणिश कर देते हूं थोड़े से ब्राउन अनियन्स और थोड़े से ड्राइब फूट्स के साथ झाल बंसेम ओूप़े से अब चलोट आ ड्राइब देल कर दोड़ें जया है अब मैं इसकी अमिनिया याज़े से ब्राइबे लिए प्रते हूं